Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज की वीडियो में हम करेंगे कल की एनालिसिस। कल बाजार क्या लग रहा है, क्या बाजार में कल तेजी आएगी और अगर तेजी आती है तो कौन से कौन से लेवल्स पे आप अपनी बाइंग पोजीशन या फिर शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं। साथ साथ दोस्तों हम nifty bank nifty के साथ साथ कुछ स्टॉक की एनालिसिस भी करेंगे, जिससे आपको कल के दिन पता चल जाएगा कि भाई मुझे कल के दिन कहाँ पे बाइंग या फिर सेल अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। तो दोस्तों इस वीडियो के दौरान आपके लिए काफी ज्यादा आसानी रहेगी। तो वीडियो आज की काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों हमने nifty का ही चार्ट लिया और आपने देखा कि nifty में फ्राइडे को एक बड़ी ओपनिंग देखने को मिली थी, बड़ी तेजी देखने को मिली थी, 350 पॉइंट्स की तेजी हमें देखने को मिली। ऑलमोस्ट पौने दो परसेंट के आसपास बाजार पॉजिटिव हुआ और इस पॉजिटिव बाजार में अभी कल के दिन क्या हो सकता है उसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। तो nifty को अगर हम देखेंगे तो nifty का एक रजिस्टेंस है, इसको हम थोड़ा सा मार्क कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे। तो nifty का ये एक रजिस्टेंस लेवल है जो कि था 24,470 का और सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट था 24,100 का। अब मैं लिख देता हूँ 24,450 हम यहाँ पे मान लेते हैं और 24,100 का एक सपोर्ट लेवल है। तो इसके बीच में जो डिफरेंस था वो है 350 पॉइंट्स का। रजिस्टेंस और सपोर्ट के बारे में आपको पता होगा, रजिस्टेंस का ब्रेकआउट होता है तो बाजार में तेजी आती है, सपोर्ट ब्रेक होता है, ब्रेकडाउन होता है तो वहां से गिरावट देखने को मिलती है। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ रिटेस्ट के बारे में भी मैं आपको बताना चाहूंगा। अब मान लो 24,350 के आसपास का डिफरेंस है और 24,450 में अगर आप 350 पॉइंट्स अगर आप प्लस कर देते हैं तो यहां से जो टारगेट हमें देखने को मिल रहा है वो टारगेट हमें देखने को मिल रहा है 24,800 का। तो लग रहा है कि 24,800 के आसपास बाजार जाना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे हमें एक चीज की एनालिसिस मैं आपको करके दिखाना चाहूंगा, उसको बिल्कुल ध्यान से समझिएगा आप कि अगर बाजार में कल थोड़ा सा भी गैप डाउन देखने को मिलता है, हल्का सा बाजार थोड़ा सा नीचे आता है और बाजार 24,500 के आसपास अगर आपको मिलता है तो वो आपके लिए एक बाय अपॉर्चुनिटी हो सकती है, क्योंकि टारगेट जो दिख रहा है यहाँ से 24,800 का दिख रहा है। अगर हल्का सा बाजार नीचे जाता है और यहां पे जाके 24,500 या फिर 24,470 से जाके 24,470 से अगर रिवर्स होता है और यहां पे आपको कुछ बुलिश कैंडल्स देखने को मिलती है तो दोस्तों वो आपके लिए क्या हो सकती है, बाय अपॉर्चुनिटी हो सकती है। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, यहाँ पे कल इस जगह पे आपको अगर बाइंग पोजीशन मिलती है, बाय कैंडल देखने को मिलती है तो वो आपके लिए बाय पोजीशन हो सकती है, बाय अपॉर्चुनिटी हो सकती है, क्योंकि बाजार कई बार रिटेस्ट करने आता है। हालांकि ब्रेकआउट तो हमें दिख चुका है, अगर कल के दिन रिटेस्ट होता है, थोड़ा सा नीचे आता है तो वहां के पुल बैक पे आप बाय पोजीशन बना के 24,800 का टारगेट आप nifty में ले सकते हैं। दूसरी चीज अगर हम देखें, ये तो हमने 15 मिनट के चार्ट पे एनालिसिस करी है। अगर मैं इसके वन आवर के चार्ट पे जाता हूं और वन आवर के चार्ट पे आपको बताऊं तो वन आवर के चार्ट पे भी सीधा सीधा दोस्तों यहाँ पे क्लियर कट एक रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देखने को मिला है। और वन डे के चार्ट पे अगर मैं जाता हूँ डेली के चार्ट पे, जिसमें एक दिन में एक कैंडल देखने को मिलती है, तो बाजार कुछ इस तरीके का आपको दिखाई दे रहा है।
यानी कि लास्ट कैंडल जो थी वो एक पॉजिटिव कैंडल थी, इसको आप थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हैं, पॉजिटिव कैंडल हमें देखने को मिली और इसके अकॉर्डिंगली भी मुझे लग रहा है कि बाजार में तेजी आ सकती है, क्योंकि जो बेसिकली लास्ट टाइम के जो गैप देखने को मिले थे, ये एक गैप देखने को मिला था, दूसरा गैप यहाँ पे देखने को मिला था, क्योंकि बड़े गैप डाउन देखने को मिले थे। तो मुझे लग रहा है कि बाजार जो है ये वाला जो गैप है, अगर हम इसकी बात करेंगे चौबीस हज़ार आठ सौ के आसपास की, वो गैप जो है कहीं ना कहीं बाजार जो है वो कहीं ना कहीं फिल कर सकता है। इसलिए मुझे लग रहा है कि nifty जो है वो नेक्स्ट सेशन में थोड़ा सा पॉजिटिव हो सकता है, नेक्स्ट सेशन में या फिर नेक्स्ट वीक जो है वो बाजार के लिए पॉजिटिव हो सकता है। अभी हम कह रहे हैं पॉजिटिव हो सकता है, बट हो सकता है दोस्तों लाइव मार्केट में कुछ भी पैटर्न्स बन सकते हैं। पंद्रह मिनट के चार्ट पे कुछ रिवर्सल मिल सकता है, कुछ बाइंग के कुछ फ्रेश पोजीशन आप देख सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें दोस्तों हम पब्लिक Telegram Channel पे पोस्ट कर देते हैं। हमारा Telegram Channel पे एक पेज है Chart Analysis के नाम से, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे पब्लिक Telegram Channel पे जो भी पैटर्न्स बनते हैं उसकी डिटेल हम यहाँ पे पोस्ट कर देते हैं। तो पब्लिक Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन पे पिन कमेंट में है, उसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा। दूसरा दोस्तों अब यहाँ पे बात कर लेते हैं bank nifty की। तो bank nifty का चार्ट अगर हम देखें तो bank nifty का चार्ट आपको कुछ डेली चार्ट पे कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हमें ये दिखाई दे रहा है डेली चार्ट पे कि bank nifty जो है वो भी कहीं ना कहीं अपने सपोर्ट पे पुल बैक दे रहा है। ये एक bank nifty का एक क्रूशियल सपोर्ट था जो हमने ऑलरेडी पहले से मार्क किया हुआ था, यहाँ पे इसने कहीं ना कहीं पुल बैक दिया है और लग रहा है कि ये जो गैप्स बने हैं, जो bank nifty में गैप्स है जो इक्यावन हज़ार एक सौ के, वो मुझे लगता है फिल होते हुए दिखाई देंगे। तो नेक्स्ट सेशन जो है वो बाजार के लिए थोड़ा सा पॉजिटिव हो सकता है। बट इसके साथ साथ अगर आप पंद्रह मिनट का चार्ट भी देखें, क्योंकि पंद्रह मिनट के चार्ट पे ज़्यादातर लोग ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं, तो पंद्रह मिनट के चार्ट पे अगर हम देखेंगे तो पंद्रह मिनट के चार्ट पे भी हमें bank nifty जो है वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि लास्ट टाइम में जो तेजी देखने को मिली है मुझे लग रहा है कि तेजी आगे बरकरार रहेगी। रीजन उसका क्या है कि अगर आप इंडिकेटर्स पे देखें या फिर कोई चार्ट पैटर्न्स पे देखें, वहां से हमें कोई भी सेलिंग का सिग्नल दिखाई नहीं दे रहा है। तो सेलिंग का सिग्नल दिखाई नहीं दे रहा तो इट मीन्स कि यहाँ पे कुछ तेजी हमें दिखाई दे सकती है। बट कल की ओपनिंग मैटर करते हैं कि कल की ओपनिंग क्या होती है, उसके अकॉर्डिंगली आप क्या कर सकते हैं, ट्रेड प्लान कर सकते हैं। मिड कैप को देख लेते हैं दोस्तों। तो मिड कैप को यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो मिड कैप में यहाँ पे अगर आपको मैं थोड़ा सा जूम करके यहाँ पे दिखाऊं तो मिड कैप में एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल है। अब क्रूशियल रेजिस्टेंस कौन सा है इसको थोड़ा सा मार्क कर लेते हैं और बिल्कुल रेजिस्टेंस पे ही इसने क्या करा है, क्लोज करा है। हम मार्क करते हैं दोस्तों, वो है चौबीस हज़ार सात सौ का लेवल। अब चौबीस हज़ार सात सौ पे अगर हम यहाँ पे अगर आप देखेंगे मिड कैप को तो इसने अभी जो क्लोजिंग करी है बिल्कुल रेजिस्टेंस पे करी है। दो कैंडल्स आपको देखने को मिल रही है, ये बिल्कुल रेजिस्टेंस पे इसने क्लोजिंग करी है। अब मुझे लग रहा है कि कल का जो हाई है, मतलब इसको मैं थोड़ा जूम करके दिखाऊंगा, ये जो बेरिश कैंडल है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैंडल है और जिसका जो हाई है वो है बारह हज़ार सात सौ चौंतीस रुपये का। अगर बारह हज़ार सात सौ चौंतीस का हाई ब्रेक होता है यहाँ पे कल के दिन, तो मिड कैप में आप क्या कर सकते हैं, बाय पोजीशन आप बना सकते हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। देखो दोस्तों, मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट तो हूँ, बट मैं आपको डायरेक्टली इस वीडियो के थ्रू आपको बाइंग सेलिंग की सलाह नहीं दे रहा। अगर आपको कोई भी ट्रेड लेना है तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से उसकी सलाह ले लीजिएगा। तो मेरे हिसाब से बारह हज़ार सात सौ का लेवल मेरे मेरे हिसाब से मिड कैप nifty का इतना स्ट्रॉन्ग लेवल हो सकता है कि अगर वो ब्रेक होता है तो वहाँ पे बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। और प्रीवियस कैंडल का ये जो लो है, यानी कि प्रीवियस कैंडल का लो है, उसका आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। अब आप पूछेंगे स्टॉप लॉस क्या है, तो उसके लिए भाई आपको चार्ट खोलना पड़ेगा और चार्ट खोल के आप अपना स्टॉप लॉस जो है वो आइडेंटिफाई करिए। और दोस्तों कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताइए कि मिड कैप nifty का स्टॉप लॉस क्या हो सकता है। तो ये आपके लिए एक छोटा सा टास्क संडे वाले दिन मैंने आपको दे दिया है। अब इसके अलावा दोस्तों मिड कैप nifty के एनालिसिस करके करने के साथ साथ बाकी दोस्तों एक स्टॉक के बारे में बताना चाहूंगा जो है एसबीआई। एसबीआई का स्टॉक हम यहाँ पे देखते हैं, स्टॉक काफी अच्छा लग रहा है। रीजन उसका क्या है, क्योंकि भाई एसबीआई के स्टॉक में एक पैटर्न बना है जिसको बोलते हैं बुलिश हरामी पैटर्न। ये देखेंगे ये पैटर्न जो है डायरेक्टली डेली चार्ट पे बना हुआ पैटर्न है और ये बुलिश हरामी बना हुआ है। अब इस बुलिश हरामी के हिसाब से जो ये वाली कैंडल है, थर्ड कैंडल है, इसका जो हाई है अगर हम इसको देखते हैं, इस कैंडल का जो हाई है वो है आठ सौ चौदह रुपये नब्बे पैसे, आठ सौ पंद्रह रुपये मान के चलो। अगर कल 815 के ऊपर बाजार जाता है, बुलिश कैंडल बनती है, तो वो आपके लिए एक बाय अपॉर्चुनिटी हो सकती है। क्लोजिंग 812 पे है। तो बुलिश हरामी पैटर्न के बारे में जिसको नहीं पता दोस्तों, हमारी कुछ वीडियोस हैं प्लेलिस्ट में जाके उसको चेकआउट कर लीजिए, या फिर हमारा कोर्स है Technical Analysis का, वो आप एक बार गो थ्रू कर सकते हैं। उसमें उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे पिन कमेंट में मिल जाएगा। वहाँ पे मैंने बुलिश हरामी कैंडलस्टिक को बहुत अच्छी तरीके से बताया हुआ है। तो कल जो मेरी नज़र रहेगी वो है एसबीआई पे, एक एसबीआई पे रहेगी, दूसरा nifty पे रहेगी कि भाई अगर nifty में थोड़ी भी गिरावट होती है तो मैं उसको बाय करने की कोशिश करूंगा। दूसरा मिड कैप nifty में रहेगी, मिड कैप nifty जिसका मैंने आपको ऑलरेडी लेवल दिया हुआ है कि इस लेवल के ऊपर बाइंग बन सकती है, जो लास्ट बीरिश कैंडल है उसके ऊपर, और उसका स्टॉप लॉस भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखना है। तो ये जो बुलिश हरामी पैटर्न है इसमें एक bearish candle, second bullish candle बनी है, थर्ड कैंडल बुलिश है। इसका हाई जो है 815 का ब्रेक होता है तो वो आपके लिए बाय अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो दोस्तों ये जो स्टॉक था मैं अपनी रडार में रखूंगा और कल मेरी पूरी नज़र एसबीआई पे रहेगी, और अगर एसबीआई 815 के ऊपर जाता है तो वहाँ से मैं बाय पोजीशन अपनी बनाने की कोशिश करूंगा। साथ साथ दोस्तों कहना चाहूँगा मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट हूँ, मैं कॉल टिप्स भी प्रोवाइड करता हूँ, अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारा एडवाइजरी ग्रुप का चैनल बूट कैंप का मिल जाएगा, जहाँ हम स्टॉक ऑप्शन की कॉल भी देते हैं, nifty bank nifty की, कमोडिटी ऑप्शन सेलिंग की भी आपको कुछ रिकमेंडेशन हम देते हैं। साथ साथ हमारा जो लास्ट मंथ का परफॉर्मेंस था वो भी काफ़ी अच्छा रहा और इस मंथ भी हम अच्छा कर ही रहे हैं। बाकी दोस्तों अगर आप चाहते हैं डायरेक्टली टिप्स लेना तो आप एक बार ज्वाइन कर सकते हैं। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।